आज की कक्षा की ओर आप सबका स्वागत। आप सबको मेरा नमस्कार। आज का विषय है रचना के आधार पर वाक्य के भेद। इस पाठ की ओर हम जा रहे हैं, व्याकरण पाठ। पहले हमें वाक्य क्या है ये देखना। सार्थक शब्दों का ऐसा समूह जो व्यवस्थित हो और पूरा आशय प्रकट कर सके, उसे वाक्य कहलाता है। वाक्य क्या है बच्चों? शब्दों के व्यवस्थित समूह को, सार्थक समूह को हम वाक्य कहते हैं। सार्थक शब्दों के समूह, उसे व्यवस्थित रूप में प्रयोग किए हो, वही है वाक्य। तो वाक्य पढ़कर हमें उसका अर्थ भी मालूम हो सक मालूम हो जाते हैं। तो व्याकरण में रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं, सरल, संयुक्त और मिश्र। कितने भेद हैं? रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं। वे हैं सरल, संयुक्त और मिश्र। एक देख लीजिए। पहले उदाहरण, हम लोग टहलने के लिए बाग में गए। ये इस वाक्य को हम सरल वाक्य कहते हैं। क्यों? जिस वाक्य में एक पूर्ण क्रिया होती है वही सरल वाक्य है। सरल वाक्य क्या होता है? जिस वाक्य में एक पूर्ण क्रिया होती है वह सरल वाक्य है। तो हम लोग टहलने के लिए बाग में गए, इसमें केवल एक पूर्ण क्रिया है, वह है टहलने के लिए बाग में गए। केवल एक क्रिया और वह क्रिया पूर्ण है, अपूर्ण नहीं, इसलिए उसे सरल वाक्य कहते हैं।
सरल वाक्य में कर्ता एक से अधिक भी हो सकते हैं, पर विधेय एक होता है। बच्चों, एक वाक्य में हमेशा उद्देश्य और विधेय होते हैं। यद्यपि आपके करिकुलम में उद्देश्य और विधेय नहीं है, फिर भी मैं बताती हूँ, उद्देश्य वाक्य में उद्देश्य होते हैं और विधेय भी होते हैं। जस्ट ध्यान लेना। उद्देश्य क्या है? जिसके बारे में वाक्य में कहा गया है वही उद्देश्य है। और विधेय क्या है? उद्देश्य के बारे में जो कहा है वही विधेय। पहले उदाहरण देख लीजिए। हम लोग टहलने के लिए बाग में गए। वहाँ उद्देश्य क्या है? हम, क्योंकि हम के बारे में यहाँ बताया गया। तो किसके बारे में बताता है वही उद्देश्य है। इसका अर्थ है कर्ता, कर्ता ही उद्देश्य है। हम लोग टहलने के लिए बाग में गए, इस वाक्य में कर्ता क्या है? सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस हम। उसे हम क्या करते हैं? हम लोग, केवल हम नहीं, हम लोग। सो हम लोग ही यहाँ उद्देश्य है, क्योंकि यही कर्ता है। और इसका विधेय है टहलने के लिए बाग में गए। हम लोग, हम लोगों ने क्या किए, कहाँ गए? हम लोग कहाँ गए? टहलने के लिए बाग गए। तो टहलने के लिए बाग में गए विधेय है। उद्देश्य हम लोग टहलने के लिए बाग में गए विधेय। तो सरल वाक्य में केवल कर्ता एक से अधिक होंगे, लेकिन विधेय क्या होता है? एक ही होता है। इसलिए बताया केवल एक क्रिया ही होते हैं। अब हमें दूसरे उदाहरण की ओर चलेंगे। दूसरे उदाहरण है, हम बाजार गए और मिठाई लाए। मिठाई लाए। तो इसकी व्याख्या मैं आपको दूंगी।